नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study Glows पे। देखिए, एक चीज़ आपने जरूर सुनी होगी, रिसेंटली इसके ऊपर बहुत से न्यूज़ आर्टिकल पब्लिश हुए हैं। russia ने अपने टैंक्स और जितने भी ये जो मिलिट्री जो ये जो व्हीकल्स हैं इनके ऊपर जेड का सिंबल बनाया है। तो ये जेड की जो मिस्ट्री है वो क्या है, इस वीडियो में हम उसे जानने की कोशिश करेंगे। इसके लिए देखिए, इस तरह से बहुत से आर्टिकल पब्लिश हो चुके हैं। The letter Z has become a symbol for Russian who support the invasion of Ukraine. इस तरह से इमारतों पर भी ये लगे हुए हैं। और इवन देखिए यहाँ पर बहुत बड़ा एक जो प्रमोशन है जेड को मिल रहा है। रशियन जिम्नास्टिक भी इसे अपनी टी शर्ट के ऊपर लगा के रख रखे हैं और ये जो प्रमोशन है z symbol को काफ़ी ज़्यादा मिल रहा है, स्पेसिफिकली russia में, या फिर जो लोग russia को सपोर्ट कर रहे हैं इस पूरे इन्वेजन में, उन्होंने इसका काफ़ी अच्छे से सोशल मीडिया के ऊपर प्रमोशन किया है। तो हम इसी चीज़ को डिस्कस करेंगे इस वीडियो में कि ये z symbol की मिस्ट्री क्या है, रशियन जो है इसके ऊपर क्या अपनी सोच रखते हैं और जितनी भी तरह की बातें हैं उन्हें डिस्कस करेंगे। काफ़ी कुछ आपको जानने को मिलेगा। इसे प्रेजेंट करता हूं मैं, मेरा नाम है सौरभ स्वामी। यदि आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप at the rate Saurabh Swami twenty six इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको वीडियोज़ की जो पीडीएफ है और जो नोटिफिकेशन है वो ज़रूर मिलेगा। साथ ही Study Glows के मोबाइल एप्लीकेशन पर ज़रूर आप एक बार विजिट करें और यहाँ पर यूपीएससी प्रीलिम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट कोर्सेज लॉन्च हो चुका है, काफ़ी मिनिमल प्राइस में, बहुत ही मिनिमम प्राइस में आपको यूपीएससी प्रीलिम्स के कोर्स देखने को मिलेंगे। तो आप एक बार Study Glows का मोबाइल एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कीजिए और यहाँ पर जो यूपीएससी पर्सपेक्टिव से कोर्सेज बने हुए हैं इन्हें एनरोल कीजिए। और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। देखिए, यूक्रेन में अपना जो अग्रेशन है काफ़ी ज़्यादा हाई करने वाली ये जो Russian military है उनके ऊपर जेड का जो निशान है काफ़ी ज़्यादा चर्चा का विषय बना हुआ है, स्पेसिफिकली Russian tanks के ऊपर और Russian military vehicles के ऊपर। अब ये सोशल मीडिया पे भी वायरल हो चुका है। अब देखिए, इसमें ज़रूरी नहीं है कि Z बिल्कुल सीधा ही लिखा हुआ हो, कई बार ये Z उल्टा भी लिखा हुआ है। अब सोशल मीडिया के ऊपर इसकी डिफरेंट डिफरेंट मीनिंग्स हमारे सामने आ रही है, लेकिन russia की जो सेना है या russia जो है इसने इसके ऊपर कोई ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन नहीं दी है अभी तक कि Z का असली जो मतलब है वो क्या है। स्पेसिफिकली जो russia को सपोर्ट करने वाले जो लोग हैं उनमें ये जो Z मार्क है ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ है। वो टी शर्ट पहन रहे हैं, प्रिंटेड करवा रहे हैं अपने टी शर्टों को। इसके अलावा स्टिकर्स, व्हीकल्स इन पे काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला है। एक मैं आपको ये चीज़ भी बताना चाहूँगा, the Wilson centre से जुड़े हुए जो कामिल गालेव है, इन्होंने रिसेंटली एक स्टेटमेंट दिया था इसके बारे में और उनका ये कहना था कि कुछ इसे लोग ये मानते हैं कि Z का जो मतलब है, Z का मतलब है जे फॉर जा पॉबेदी, जा पॉबेदी का मतलब है जीत के लिए, मतलब विक्ट्री का जो साइन है इसे आप मान सकते हैं। जबकि कुछ इसे जेपेड के रूप में व्याख्या करते हैं ताकि युद्ध के मैदान में जो सैनिक हैं उनके वाहनों की पहचान करने में कोई भी गलती किसी को ना हो, इस वजह से ऐसा माना गया है। तो यहाँ पर आप ट्वीट भी देख सकते हैं इनका, कामिल गालेव, इन्होंने स्पेसिफिकली इस चीज़ को मेंशन किया है और सोशल मीडिया पर इस तरह की जो पोस्ट है वो की जा रही है और इस तरह से ये जो है काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है। अब देखिए, सबसे पहले ये क्रीमिया में देखा गया था, जिसको एनेक्स कर लिया था russia ने 2014 में, उसके ऊपर देखा गया था, उसमें उसमें देखा गया था। देखिए, लास्ट मंथ जो प्रोफेसर हैं आर यू एस आई के, इन्होंने स्काई न्यूज़ को ये बताया है कि ये प्रतीक जो है किसी इकाई या वाहनों की स्थिति बताते हैं। Z को पहली बार 22 फरवरी को डोनेस्क क्षेत्र में प्रवेश करने वाले जो रूसी वाहन हैं उन पर देखा गया था। तो Z को 22 फरवरी को सबसे पहले देखा गया था। और इंडिपेंडेंट जो इंटरनेशनल न्यूज़ आउटलेट आउटलेट है उनका ये भी कहना है कि जब 2014 में russia ने एनेक्स किया था क्रीमिया को, तब भी वहाँ पर इसी तरह के जो निशान है वो दिखाई दिए थे, मतलब russia की विक्ट्री के जो निशान है वो दिखाई दिए थे। तो एक तरह से इसे Z symbol को बहुत से लोग जो है वो विक्ट्री का साइन मान रहे हैं। और देखिए, यहाँ पर आप इस इमेज से ही समझ सकते हैं कि खार्किव में Z इस तरह से दिखा हुआ था, बॉक्स के अंदर Z था, क्रीमिया में Z बिल्कुल अकेला था, बेलारूस में रशियन जो ट्रूप्स हैं या रशियन जो व्हीकल्स हैं वो ओ की तरह से, और कुछ एक जो बेलारूस के शहर हैं उनमें वी का साइन जो है वो भी हमें देखने को मिला है रशियन ट्रूप्स पे। तो इस तरह से कई तरह के सिंबॉलिक जो स्टेटमेंट है वो हमारे सामने आए हैं। अब एक स्टेटमेंट हम और जान लेते हैं, according to the Telegraph. Telegraph जो न्यूज़ आउटलेट है उसकी रिपोर्ट के अनुसार इस निशान का इस्तेमाल रोसगवार्डिया ट्रूप्स के लिए किया जाता है। रोसगवार्डिया ट्रूप्स का मतलब है रशियन नेशनल गार्ड। ये सेना जो है वो जवानों से, जो सोल्जर्स होते हैं उनसे काफ़ी ज़्यादा अलग होती है। रोस रोसवार्डिया ट्रूप्स की हर कार्रवाई की जो जानकारी है सीधे राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को दी जाती है। और रोसवार्डिया जो ट्रूप्स हैं इनको स्पेसिफिकली कहीं भी पकड़ने और घुसपैठ करने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है, ऐसी स्टेटमेंट हमारे सामने आई है। वहीं जो रशियन डिफेंस पॉलिसी की एक स्टडी कर रहे छात्र जिनका नाम है रॉब ली, इन्होंने इसके बारे में ये कहा कि यह एक तरह का लाल झंडा है। यह निशान उन वाहनों पर लगाया जाता है जिनमें कैदियों को ले जाया जाता है। आमतौर पर बेलगोरेद क्षेत्र में ऐसे वाहनों पर Z का निशान देखा जाता है। तो इन इन्होंने इस चीज़ के लिए ये ट्वीट भी किया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, this is a giant red flag, this are Rosgvardia troops and Avtozaks prisoner transport trucks. तो इन्हें प्रिजनर ट्रांसपोर्ट ट्रक्स भी कहा जा रहा है। तो अलग-अलग जो रिसर्चर्स हैं वो अलग-अलग बातें कर रहे हैं, लेकिन Z के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो मतलब जो मीन्स है वो हमारे सामने आ रहे हैं। हालांकि इसके लिए russia की जो सेना है, रशियन जो गवर्नमेंट है, इन्होंने कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं दिया है कि Z का सिंबल क्या है। लेकिन देखा जाए तो एक रिसर्चर्स एक रिसर्च के अनुसार आप ये मान सकते हैं कि ज़्यादातर इसका जो मतलब है वो जीत का मतलब है, विक्ट्री का साइन है। जिस तरह से russia का जो अग्रेशन यूक्रेन में बढ़ता जा रहा है, उस वजह से ये जो सिंबल है इसका प्रमोशन भी काफ़ी ज़्यादा मिल रहा है, क्योंकि धीरे-धीरे russia की जो ट्रुप्स हैं वो यूक्रेन के अलग अलग जो शहरों में है इन्वेजन करने जा रही है, तो हो सकता है ये विक्ट्री का ही साइन हो। बाकी अलग अलग स्टेटमेंट इसके ऊपर पब्लिश हो चुके हैं, तो खैर अब इसके लिए कुछ भी स्पेसिफिक बोलना सही नहीं होगा। खैर ये था इस वीडियो में, इसी तरह के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ हम मिलते रहेंगे। धन्यवाद।